हेलो फ्रेंड्स स्वागेते आप सभी क्या है एम रहमन यूट्यूब चैनल पे तो फ्रेंड्स वोटर आईडी को बेरिफिकेशन करने के बाद आप फिट से वियलो यानि बूत लेवल ओफिसर के पास एक और लिस्ट आया है तो उस लिस्ट पे किन किन लोगों का नाम आया ह है और अगर आपका नाम आया है तो आपको आगे चलके क्या करना होगा आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगा वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहे हैं तभी आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाएगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने बोटर आईडी को बेरिफिकेशन नहीं किया है तो आपका नाम उस लिस्ट पे आएगा या बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि बहुत सारे लोगों ने बेरिफिकेशन किया है लेकिन फिर भी उनका नाम उखा पे आया है क्योंकि बहुत सारे लोगों का dml नमबर में कुछ प्रोब्लेम होता है या कुछ मिसमेच हो रहा है उनका dml नंबर उनके dml नंबर उनका नाम से मेच नहीं हो रहा है इसलिए वो लिस्ट बनाया गया है तो उस लिस्ट पे अगर आपका नाम आये तो आपको एक form format one करके form को fill up करना पड़ेगा वो form मैं आपको दिखा आपको अच्छे से house number, postal address, head of the family, serial number, gender, real name, real type, सब कुछ देखे आपको अच्छे से fill up करके उस form को आपका जो VLA है यानि both level officer है उनको पास उसको जमा करना पड़ेगा तो फ्रेंट्स यही था इस वीडियो में अगर आपको कैसे fill up करना है नहीं पता है तो comment कीजिएगा मैं आप लोग को एक और वीडियो के माद़म से आपको बताऊंगा कि इस form को आपको कैसे fill up करना है तो बहुत आसान है लेकिन अगर आपको कुछ problem हो रहा है फेर form को fill up करने में तो comment कर दे रहा मैं आपको एक और वीडियो बना के दे दूंगा तो आज के लिए यही information आप जेहिंद